हेलो एवरीवन, सभी को जोहार। बच्चों, ये हमारा पार्ट टू है, दूसरा वीडियो है the cricket match chapter का, जो कि आपके बुक के Unit 6 में है, पेज नंबर 68 से 71 तक। हमारे पहले वीडियो में हमने देखा कि किस तरह से अमन बहुत एक्साइटेड है अपने दोस्तों के साथ CRICKET MATCH खेलने के लिए, लेकिन जैसे ही वो घर आता है तो उसे पता चलता है कि दादाजी की तबीयत ठीक नहीं है। तो वो तय करता है कि मैं दादाजी की देखभाल के लिए रुकूंगा क्योंकि घर पर कोई नहीं है और अगर मैं दादाजी को छोड़ के चला जाता हूँ और कोई आता है घर, डोरबेल बजाता है, तो दादाजी को परेशानी होगी, उठना पड़ेगा। तो इस कारण से वो रुक जाता है, है ना। तो उसके दोस्त आते हैं और उसके दोस्त नेक्स्ट डे, कल जो वो लोग का मैच है प्रतापपुर के साथ, मिडिल स्कूल प्रतापपुर के साथ, उसके लिए अब ये लोग प्रैक्टिस करने के लिए जा रहे थे। तो अमन को लेने आते हैं, लेकिन अमन उनको बताता है कि दादाजी की तबीयत ठीक नहीं है और वो उनके साथ नहीं आ सकता है, है ना। तो फिर ये बात सुन करके सभी बच्चे बहुत ही दुखी हो जाते हैं और शांत हो जाते हैं कि इसके आगे वो लोग अमन के पास और कोई एक्सक्यूज़ नहीं रख सकते हैं। अब हम लोग आगे का स्टोरी अब इस वीडियो में कंटिन्यू करते हैं। तो जैसे ही सभी बच्चों को अमन बताता है कि दादाजी की तबीयत ठीक नहीं है और घर पे कोई नहीं है, इसलिए अमन को रुकना पड़ जाएगा, तो सभी बच्चे साइलेंट हो जाते हैं, शांत हो जाते हैं, क्योंकि उसको पता था कि अब उसके आगे वो अमन को किसी भी तरह से कन्विंस नहीं कर पाएंगे। Then Arun बहुत ही दुखी मन से कहता है, okay you must stay at home, ठीक है तुम्हें घर पे ही रुकना चाहिए। ये कह के सभी बच्चे चले जाते हैं मैच प्रैक्टिस के लिए। लेकिन अब अमन तो घर पे ही रह जाता है, लेकिन अमन का मन भी उनके साथ क्रिकेट ग्राउंड में होता है। अब वो सोचता है they'll have all the fun, कि वे लोग कितना मज़ा कर रहे होंगे। विश I were there, काश मैं भी उनके साथ होता। बट ग्रैंडपा नीड्स मी, लेकिन ग्रैंडपा को, दादाजी को मेरी ज़रूरत है। How can I leave him alone, उनकी तबीयत ठीक नहीं है और मैं उन्हें अकेला नहीं छोड़ सकता हूँ, है ना।
फिर अमन ने क्या किया? Aman is sitting on his chair. अमन ने अपने चेयर में बैठ कर के वो बुक पढ़ रहा था। He is reading his book. वो अपना बुक पढ़ रहा है, देखिए। And his grandpa is sleeping on the bed. और अमन के दादाजी बेड में सो रहे हैं, वो आराम कर रहे हैं। फिर अब घड़ी की ओर देखते हुए अमन सोचता है, it's half past three. अब ये साढ़े तीन बज गए हैं। Grandpa has been sleeping for one hour. तो अढ़ाई बजे से दादाजी सो रहे थे और अभी एक घंटे हो चुके हैं। The boys must be playing. और अभी सभी बच्चे खेल रहे होंगे। तो अभी भी अमन का मन खेल में ही था। But I am glad to stay back for grandpa's care. लेकिन मैं खुश हूँ कि मैं रुका हूँ दादाजी की देखभाल करने के लिए। तो ये अमन सोच ही रहा था कि उस समय दरवाजे की घंटी बजती है और वो जाता है दरवाज़ा खोलने के लिए कि कौन आया है। तो देखता है कि अमन की माताजी, उसकी मम्मी आई हैं। तो अमन कहता है, ओह mummy, how did you come earlier today? आज आप जल्दी कैसे आ गए? Usually you come at five thirty. हमेशा तो आप शाम के साढ़े पाँच बजे आती हैं। तो अमन की माँ ने कहा, I have brought some answer books home. मैं अपने साथ कुछ कॉपीज़ आंसर बुक्स लेकर के आई हूँ। I will check it at night. और मैं उसे रात में चेक कर लूँगी। यानी अमन की माताजी क्या काम करती हैं? यस, वो बच्चों का आंसर बुक लेके आई हैं। यानी अमन की माताजी एक टीचर हैं। But why aren't you going out to play? लेकिन तुम अभी तक खेलने क्यों नहीं गए? Then अमन अब बताता है कि वो घर पे क्यों रुका है, क्योंकि grandpa is not well so I stayed at home. दादाजी की तबीयत ठीक नहीं है, इसीलिए मैं घर पे रुक गया। ये सुन ये सुन कर के अमन की माँ बहुत खुश होती है और अमन को गले लगाती है और कहती है, how thoughtful you are my beloved son. मेरे प्यारे बेटे, तुम कितना सोचते हो। But you can go and join your friends now. लेकिन अब तुम जा सकते हो और अपने दोस्तों को ज्वाइन कर सकते हो। I look after grandpa. मैं दादाजी का ख्याल रखने के लिए मैं घर पर ही हूँ।
ये सुन कर के अमन भी बहुत खुश होता है और अपनी मम्मी को thank you कहता है, धन्यवाद देता है। तो बच्चों, यहाँ पर अमन भी थॉटफुल है, अमन की माताजी भी थॉटफुल है है ना? तो जब अमन के दादाजी का तबीयत ठीक नहीं था तो खुद से उसने सोच विचार करके घर पर रहने का फ़ैसला किया। और अमन की मम्मी को भी पता था कि दादाजी की तबीयत ठीक नहीं है और अमन को खेलने भी जाना है तो वो जल्दी घर आ गई और अब अमन जा सकता है। तो वो बहुत खुश हो जाता है अमन और अब वो अपना बैट पकड़ लेता है और मम्मी को बाय कहता है और वो खुशी खुशी वो मैच खेलने के लिए निकल जाता है। तो बच्चों, ये कहानी हमारा यहीं ख़त्म हुआ। और आप अब ये बताइए कि आपने इस कहानी से क्या सीखा, है ना? हमें भी अमन की तरह थॉटफुल होना है। जहाँ पर हमारे पास दो ऑप्शन आए तो हमें जो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है उसे हमें चूज़ करना है बच्चों, है ना? और हमें हर काम सोच विचार करके ही करना चाहिए, जैसा अमन ने किया कि दादाजी की तबीयत ठीक नहीं है, अगर मैं उन्हें अकेला छोड़ के चला जाऊंगा और कोई आता है डोर बेल रिंग करेगा तो दादाजी को उठना पड़ेगा, उससे दादाजी को परेशानी होगी, है ना? तो वो ये सोच करके रुक जाता है, अपने दोस्तों को वो मना कर देता है कि मैं नहीं जाऊंगा। लेकिन अब उसकी मम्मी आ गई और वो खुश हो गया और वो खुशी खुशी जा कर के बाकी बच्चों के साथ अभी मैच खेलेगा और दौड़ता हुआ वो क्रिकेट ग्राउंड गया और अपने दोस्तों को अमन ज्वाइन कर लेता है, अरुण और समीर को और बाकी बच्चों को, है ना? तो ये कहानी हमारी यहीं पर ख़त्म हुई और हमारे अगले वीडियो में हम लोग इस चैप्टर का क्वेश्चन आंसर का पार्ट हम लोग पूरा कर लेंगे। ओके।